तो हम सब तो सीख लिए हैं किस प्रकार से 3D social media profile photo edit करना है, लेकिन आज हम सीखने वाले हैं इसी फोटो में आप अपना खुद का चेहरा कैसे लगा सकते हैं। है ना कमाल की बात है। तो बस आप इस वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देख लीजिए, आपको बताएंगे किसी भी फोटो में आप अपना खुद का फेस कैसे लगा सकते हैं। अगर आपको 3D social media profile photo edit करने नहीं आता है तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं, इसका लिंक दे देंगे नीचे या फिर आई बटन से देख सकते हैं। तो चलिए अब इसका एडिटिंग सीख लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, वीडियो अच्छा लगे लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए अब आपको ले चलते हैं मोबाइल के स्क्रीन पर। तो सबसे पहले गूगल को ओपन करके आपको सर्च करना है technical sujit. एक नंबर पे जो वेबसाइट आएगा उसको आप ओपन कीजिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा how to change face in photo. अगर ये यहाँ पर नहीं मिलता है तो सर्च वाला आइकन पे क्लिक करके यहाँ से आप सर्च कर लीजिएगा, फेस इन फोटो भी सर्च कीजिएगा तो एक नंबर पे देखने को मिल जाएगा, जैसे कि आप सब देख सकते होंगे। उसके बाद इस पोस्ट को ओपन कीजिएगा, कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा। उसके बाद आप नीचे चलिएगा, नीचे आपको देखने को मिल जाएगा रीमेकर डॉट ए आई, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। जैसे क्लिक कीजिएगा ये वेबसाइट कुछ इस प्रकार से ओपन होकर के आ जाएगा। ऊपर आपको दो ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, स्वीप फेस, मल्टीपल फेस। अगर आपके फोटो में एक से ज्यादा फेस है तो आप मल्टीपल फेस पे क्लिक कीजिएगा, अगर आपके फोटो में सिर्फ एक फेस है तो आप स्वीप फेस पे क्लिक कीजिएगा। तो हम यहाँ से स्वीप फेस पे ही रहने देते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा अपलोड ओरिजिनल इमेज। जिस फोटो का आप फेस चेंज करना चाहते हैं उस फोटो को यहाँ पर ऐड कीजिएगा। तो हम यहाँ से अपलोड इमेज पे क्लिक करेंगे, जिस फोटो का हम फेस चेंज करना चाहते हैं उस फोटो को हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं। उसके बाद डन पे क्लिक कर देंगे, कुछ इस प्रकार से ऐड हो जाएगा। उसके बाद नीचे आपको देखने को मिल जाएगा अपलोड टारगेट इमेज, कौन सा फेस आप लगाना चाहते हैं उस फोटो को यहाँ पर ऐड कीजिएगा। तो हम यहाँ से अपलोड स्वीप इमेज पे क्लिक करके जिस फेस को आप लगाना चाहते हैं उस फोटो को यहाँ पर ऐड कर दीजिएगा। तो चलिए उसको हम ऐड कर लेते हैं। उसके बाद नीचे आपको देखने को मिल जाएगा स्वीप, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर थोड़ा सा प्रोसेसिंग होगा, उसके बाद आपके फोटो पर फेस लग जाएगा। जैसे कि आप सब देख सकते होंगे बिल्कुल परफेक्ट तरीका से यहाँ पर फेस चेंज करके दे दिया है। इसी प्रकार से आप चेंज कर सकते हैं। इतना हो जाने के बाद अब इसको मुझे डाउनलोड करना है। डाउनलोड करने के लिए डाउनलोड बटन पे क्लिक कीजिएगा, ये फोटो आपके गैलरी में सेव हो जाएगा। तो हमें उम्मीद के साथ साथ पूरा विश्वास है कि ये एडिटिंग आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर थोड़ा सा भी लगा हो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।